नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि gemsoline D3 60K capsule का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, gemsoline D3 60k capsule को कैसे लेना चाहिए और gemsoline D3 capsule की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि gemsoline D3 capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। gemsoline D3 एक ब्रांड नेम है। gemsoline D3 capsule के अंदर salt composition cholecalciferol 60,000 international unit होता है। विटामिन डी थ्री को कॉलेकैल्सिफेरॉल के नाम से भी जाना जाता है। gemsoline D3 capsule का उपयोग शरीर में विटामिन डी की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। विटामिन डी शरीर में कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है। शरीर में विटामिन डी की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन डी शरीर में कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है और शरीर में विटामिन डी की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोषण अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। हमारे शरीर में दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन डी भी बहुत ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दांतों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे ब्लड में होता है। जब हमारे ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दांतों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वजह से धीरे-धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्डियां कमजोर होने की वजह से हड्डियों में हल्की सी चोट या गिरने की वजह से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वजह से दांतों की जड़ें कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर टूटने लगते हैं। और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है। बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोड़ों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा ऑस्टियोमैलेशिया होने पर, ऑस्टियोपोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्टर gemsoline D3 capsule को लेने की सलाह दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डियां कमजोर होकर टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है और ऑस्टियोमैलेशिया होने पर हड्डियां कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों, हड्डियों व मांसपेशियों में दर्द रहने की समस्या हो जाती है। किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्टर gemsoline D3 capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। मां का दूध पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन डी की कमी हो सकती है, क्योंकि मां के दूध में विटामिन डी की मात्रा बहुत कम होती है। इसलिए मां का दूध पीने वाले बच्चों में विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर विटामिन डी और कैल्शियम की ड्रॉप्स दे सकता है।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Side Effects की बात करें तो वैसे तो सही डोज में gemsoline D3 capsule को लेने पर ज्यादातर व्यक्तियों में gemsoline D3 capsule की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को gemsoline D3 capsule को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षण होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादा डोज में gemsoline D3 capsule को लेने की वजह से शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है। शरीर में विटामिन डी और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसानदायक होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि gemsoline D3 capsule को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। gemsoline D3 capsule को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, लेकिन gemsoline D3 capsule को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। gemsoline D3 capsule को शाम के समय दूध के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है। आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर gemsoline D3 capsule को सप्ताह में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और 8 सप्ताह तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं और 8 सप्ताह बाद डॉक्टर gemsoline D3 capsule को महीने में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं और 6 महीने तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। gemsoline D3 capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको gemsoline D3 capsule को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि gemsoline D3 capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। gemsoline D3 capsule को लेने के बाद यदि आप लेबोरेटरी में कोलेस्ट्रॉल की जांच करवाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन डी को लेना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेने की सलाह दे सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए gemsoline D3 capsule को लेना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका gemsoline D3 capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।